नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। और फिर से स्वागत है मेरी एक नई रेसिपी में। तो देखिए, आज हम बनाने जा रहे हैं आलू और बैंगन की बहुत ही चटपटी मसालेदार सब्ज़ी, जो कि आप लोगों को बहुत पसंद आने वाली है। तो देखिए, मैंने बैंगन ले लिए हैं और इनको अच्छे से धो लिया था। अब हम इनको काट लेंगे। तब तक हम बैंगन काटते हैं, तब तक आप लोग जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक भी करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। तो देखिए, हमारे बैंगन बहुत अच्छे से निकले हैं, इसमें एक भी कीड़ा वीड़ा नहीं है, बढ़िया से सॉफ्ट है, ज़्यादा बीजे भी नहीं है। ये देखिए, बढ़िया सा बैंगन निकला है। तो इसी तरह से बैंगन और आलू इनको लंबे लंबे पीस में काट लेंगे, बहुत छोटे छोटे पीस नहीं करेंगे फ्रेंड्स इसके। देखिए, बस ऐसे लंबे लंबे से आलू और बैंगन दोनों ही काट के रख लेंगे। तो देखिए, मैंने दोनों बैंगन और आलू अच्छे से लंबे लंबे से काट लिए हैं। अब इनको पानी डाल के एक बार अच्छे से धुल के दोबारा से पानी डाल के रख देंगे ताकि ये काले नहीं पड़ेंगे। और इधर हमने ले लिया है अदरक, प्याज, लहसुन, हरी मिर्च, इसका हम पेस्ट बना लेंगे। बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल के, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। ये देखिए, हमने इसको पीस लिया है बढ़िया सा। अब हम कढ़ाई चढ़ा देंगे और तेल डाल देंगे सरसों का। उसमें सरसों के तेल में सब्ज़ी बहुत बढ़िया बनती है, बहुत अच्छी, बहुत टेस्टी। तो आप लोग भी सरसों के तेल का ही इस्तेमाल करें बनाने में। वैसे अगर जो लोग रिफाइंड में बनाते हैं तो ठीक है, अगर उनको अच्छी लगती है, पर सरसों के तेल में जो सब्ज़ी बनती है ना, उसकी बात ही अलग होती है, टेस्ट समझिए दुगना हो जाता है। तो ये देखिए, तेल हमारा गर्म हो गया था, तो हमने उसमें डाल दिया है जीरा और साथ ही डाल देंगे थोड़ी सी हींग। इस समय ना फ्रेंड्स मस, मसाला जब हम डालेंगे पेस्ट वाला, तो गैस को थोड़ा सा आंच को कम कर देंगे और अपने मसाले को डाल के बढ़िया से भून लेना है। ये देखिए, चलाते हुए बढ़िया से इसको भून लेंगे मसाले को। और फ्रेंड्स, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज की मेरी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी और मेरे सारे वीडियो कैसे लगते हैं, ज़रूर से बताइएगा। तो देखिए, इसमें डाल देंगे अपने सारे मसाले हम, जैसे हल्दी पाउडर, गरम मसाला, धनिया पाउडर, ये देखिए, और थोड़ी सी लाल मिर्ची का पाउडर, और साथ ही डाल देंगे इसमें नमक। ये देखिए, नमक भी डाल देंगे और अच्छे से इसको चलाते हुए मसाले को भून लेना है। आंच को बिल्कुल मतलब ना ज़्यादा धीमा रखना है और ना ज़्यादा तेज़ रखना है, मीडियम आंच पे ही इसको मसाले को भूनेंगे अच्छे से। तो देखिए, हमारा मसाला बढ़िया से भुन गया है।
अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। एक टमाटर हमने लिया था मीडियम साइज़ का, तो उसको हमने काट लिया था और काट के और बस उसको डाल देंगे इसमें। और साथ ही हम डाल देंगे इसमें ये मीट मसाला है, थोड़ा सा डालने से ना इसका टेस्ट भी बढ़ जाएगा और कलर भी बहुत अच्छा आता है और बहुत टेस्टी बैंगन की सब्ज़ी लगती है। तो आप लोग के पास अगर है तो आप लोग ज़रूर डालिए, और अगर मीट मसाला नहीं है तो जो सब्ज़ी मसाला होता है ना वो भी फ्रेंड्स डाल सकते हैं आप, उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है सब्ज़ी का। एक बार इस तरीके से बना के देखिएगा, बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है। तो देखिए हमारा मसाला भी भुन गया अच्छे से। ये देखिए तेल बिल्कुल अलग सा हो गया है और मसाले का कलर भी देखिए आप कितना अच्छा कलर आया है इसका, और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है फ्रेंड्स। आप लोग एक बार ज़रूर बना के देखिएगा इस तरीके से। तो देखिए अब हम अपने आलू बैंगन जो हमने काट के रखे थे वो डाल देंगे और बस इसको चलाते हुए अच्छे से मसाले के साथ में भून लेंगे, मिक्स कर देंगे एक दो मिनट चलाते हुए अच्छे से। ये देखिए, तो देखिए हमने मसाले के साथ में बैंगन को अच्छे से एक दो मिनट के लिए भून लिया है चलाते हुए। तो बढ़िया से मसाले में सारे बैंगन आलू हमारे मिक्स हो गए हैं। ये देखिए अब इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालना है फ्रेंड्स, ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस थोड़ा सा जितना कि हमारे आलू पक जाए अच्छे से। ये देखिए बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाला है और बस इसको एक बार और अच्छे से चला करके ढक देंगे। ये देखिए इसको हमने चला दिया था, गैस को मीडियम ही रखेंगे और इसको ढक के छोड़ देंगे। ये देखिए इसको थोड़ी देर बाद में फिर से हम एक बार चला देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और हमारे आलू बैंगन थोड़े से सॉफ्ट भी हो गए हैं। ये देखिए कलर भी बहुत अच्छा आया है। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस तरीके से बनाने की। और जो जो मसाले मैंने डाले हैं, और मसाले बेसिक से ही हैं जो हमारे घर में बहुत आसानी से मिल जाते हैं। तो बस हम दोबारा इसको चला के फिर ढक देंगे। और बीच में मैंने इसको एक बार और चला दिया था। तो देखिए क्योंकि हमने ज़्यादा पानी नहीं डाला था। और देखिए हमारी सब्ज़ी बिल्कुल बन के तैयार हो गई है और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और देखने में भी बहुत अच्छी लग रही है। तो इसको पराठे के साथ, रोटी के साथ या चावल के साथ, जैसे भी आपको अच्छी लगे वैसे आप खाएं। ये सब्ज़ी तो बहुत टेस्टी मतलब लगती है। या दाल चावल आपके यहाँ बना है तो रोटी और सब्ज़ी इसके साथ में आप खा लें, कोई दिक्कत नहीं है। और गरम-गरम चावल के साथ तो बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। तो हमारी सब्ज़ी पक गई है। अब हम इसमें थोड़ी सी धनिया डाल देंगे। हरी धनिया डालने से सब्ज़ी का टेस्ट और रंगत दोनों ही बढ़ जाती है, तो ज़रूर से डालें।
और बस आप लोग बना के देखिएगा और कैसी बनी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि अच्छी लगी या नहीं। और आप लोग मेरे वीडियो देखते हैं उसके लिए आप सबका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। तो आप लोग ऐसे ही मेरे वीडियो को लाइक शेयर करते रहिए, कमेंट करते रहिए और अपना आशीर्वाद और अपना प्यार मेरे साथ बनाए रहिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ में।